Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Last video मैंने आपको बताया MATRIX METHOD, यानी आपके पास ऐसा मेथड जिसमें हम मैट्रिक्स और determinant का यूज़ करते हैं, जिस हुए हम linear equations, system of linear equation का सॉल्यूशन कैलकुलेट करते हैं या आपके पास उसमें सॉल्यूशन निकालते हैं। ठीक, तो सॉल्यूशन निकालने के मेथड बहुत है, पर हमको क्या करना है, MATRIX METHOD का यूज़ करना है, मतलब वो MATRIX और determinant का यूज़ करना है। हम कह सकते हैं कि एज ए एप्लीकेशन हमारे पास, आपके पास मैट्रिक्स और determinant का हमारे पास एक मेथड आता है MATRIX METHOD, जिसकी मदद से हम system of linear equation के सॉल्यूशन निकालते हैं। तो लास्ट वीडियो मैंने आपको जो बताया था उसमें मैंने system of linear equation with two variable, two variable के लिए किस प्रकार से हम निकालते हैं उसके एग्जाम्पल बताया था, और साथ में थ्री वेरिएबल के लिए आपके पास मेथड किस प्रकार से अप्लाई करना है वो बताया। ठीक, आज जो मैं आपको बताऊंगा वो होगा आपके पास कि उस MATRIX METHOD का यूज़ करते हुए जो थ्री वेरिएबल पे डिपेंड linear equation का जो सिस्टम होगा उसका सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं आपके पास। ठीक, तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप यू मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपके पास नए वीडियोस आपको के अपडेट आपको प्राप्त होते जाएँ। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखिए आपके पास तो एग्जाम्पल के लिए आपके पास देखिए, मान लीजिए आपके पास system of linear equation दिया है, system of linear equation है। अब क्योंकि मुझे थर्ड जो आपके पास थ्री वेरिएबल पर डिपेंड करने वाला है उस पर आधार बता रहा हूँ, तो ये मान लो कि system of linear equation है two x minus y plus three z equal to nine. ये पहला इक्वेशन है, तीन वेरिएबल पर आधारित। इसी प्रकार से दूसरा इक्वेशन है x plus y plus z equal to six, और तीसरा है x minus y plus z equal to two. तो ये system of linear equation आपके पास दिया और मैं चाहता हूँ इसका सॉल्यूशन निकाला जाए किसकी मदद से, MATRIX METHOD की मदद से क्या निकाला जाए, इसका सॉल्यूशन निकाला जाए। तो जो मेथड है मैं आपको बता चुका हूँ लास्ट वीडियो में, उसका लिंक मैं आपके पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो देखिए इस किस प्रकार से करेंगे। तो जो मेथड है उसके अनुसार क्या होता है, सबसे पहले हम लिखेंगे ये जो system of linear equation है उसको हम है ना आव्यूह या आपके पास आव्यूह मल्टी गुणन या हम कह सकते हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस के रूप में व्यक्त करें। देखो express system of equation, equation by matrix multi matrix equation, matrix equation. तो हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन दी हुई है आपके पास सिस्टम ऑफ इक्वेशन, इसको क्या करेंगे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन रूप में एक्सप्रेस करेंगे। किस प्रकार से, as A x equal to B, इस रूप में व्यक्त करेंगे। अब थोड़ा ध्यान देने वाली बात क्या है कि इस रूप में व्यक्त तो करेंगे हम, पर मुझे उसके लिए तीन मैट्रिक्स में क्या हो रही है, ए एक्स और बी की। तो देखो आपके पास क्या होता है, where इस केस में ए जो है वो आपके पास होता है जो इस इक्वेशंस में जो एक्स, वाई और जेड के जो कोफिशिएंट्स हैं, जैसे पहले क्वेश्चन में अगर मैं बात करूं तो एक्स का कोफिशिएंट टू, वाई का कोफिशिएंट माइनस वन और जेड का कोफिशिएंट कितना है थ्री। तो ये जो कोफिशिएंट है उनका मैट्रिक्स है। तो किस प्रकार से देखिए, फर्स्ट रो में आ जाएगा फर्स्ट इक्वेशन में जो coefficient two x two minus one three. इसी प्रकार दूसरे इक्वेशन के हिसाब से हो जाएगा वन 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 और तीसरे के अनुसार हो जाएगा वन माइनस वन और वन। तो ये हो गया ए। इसी प्रकार एक्स होता है वेरिएबल का मैट्रिक्स। क्या होता है वेरिएबल का मैट्रिक्स? मतलब हुआ जिसमें वेरिएबल आएंगे। तो वेरिएबल कितने हैं यहाँ पर? तीन है, एक्स वाई और जेड। तो ये वेरिएबल मैट्रिक्स हो जाएगा एक्स वाई एंड जेड। तो ये आपके पास ये हो गया। और इसी प्रकार लास्ट जो बी मैट्रिक्स होता है वो होता है आपके पास इस इक्वेशन में आने वाले जो राइट हैंड साइड में जो कॉन्स्टेंट्स हैं उनका मैट्रिक्स आपके पास ये हो जाएगा सिक्स नाइन एंड टू। तो ये आपके पास इस प्रकार से प्राप्त हो रहा है। इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, ये आपके पास होगा थ्री क्रॉस थ्री का स्क्वायर मैट्रिक्स। जो ए होता है हमेशा वो थ्री क्रॉस इस केस में, क्योंकि तीन वेरिएबल पर डिपेंड करने वाला एक सिस्टम है तो उसमें ती थ्री क्रॉस है। अगर टू वेरिएबल पर डिपेंड करने वाला सिस्टम होता है उसमें केवल टू टू क्रॉस टू का होता है। और ये हमेशा क्या होते हैं, ये जो दोनों हैं एक्स और जो बी है ये हमेशा क्या होते हैं, ये दोनों के दोनों में से क्या होते हैं, कॉलम मैट्रिक्स होते हैं। ये आपके पास हमेशा क्या है, कॉलम मैट्रिक्स। अब देखो अब एक इक्वेशन है तो क्या करेगा, A into X equal to B लिखा ना, तो मल्टीप्लाई करके कैसे कर मिल रहा है आपको मालूम है कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से मिलेगा तो ये जगह two X minus Y plus three Z. तो ये मिल रहा है two X minus Y plus three Z और इक्वल टू बी था तो बी का पहला इक्वेशन आपको देखो यहाँ पर नाइन है तो यहाँ पर उसको भी क्या होना चाहिए था नाइन, ये थोड़ा यहाँ पर बाई मिस्टेक है नाइन और यहाँ पर सिक्स होना चाहिए बस, ठीक है। तो आपके पास ये इस प्रकार से हमने सबसे पहले क्या करना है, सिस्टम ऑफ इक्वेशन किस रूप में व्यक्त करना है, इस मैट्रिक्स इक्वेशन के रूप में A X equal to B के रूप में। अब थोड़ा ए बी और एक्स को डिफाइन करना अनिवार्य है। ए हो जाएगा कोफिशिएंट मैट्रिक्स, जो इक्वेशंस में आने वाले जो आपके वेरिएबल हैं उनके जो कोफिशिएंट हैं यानी गुणांक जो हैं two minus one three, two minus one three, one one one, ये वन वन और फिर इसी प्रकार से वन माइनस वन और वन। तो इस प्रकार से सबसे पहले निकालना आपको ये निकालना है। उसके बाद हमें देखना होगा कि सिस्टम किस प्रकार का है, क्या ये संगत है या असंगत, यानी कंसिस्टेंट है या अन, आपके पास नॉन कंसिस्टेंट आपके पास, ठीक है। तो या इनकंसिस्टेंट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो आपको पहले देखना है कि सिस्टम किस प्रकार का है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस मैट्रिक्स ए के लिए determinant का मान निकालेंगे, ठीक है। देखो now determinant ए की वैल्यू निकाली जाएगी, तो इसके हिसाब से determinant ए हो जाएगा two minus one three one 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 minus one one, इसकी वैल्यू निकाली जाएगी। तो वैल्यू निकालनी हमको आती है, देखिए क्या होगा, ये हो जाएगा टू इंटू, अब देखो two first row first column हटेगा, क्योंकि मैं फर्स्ट, मैं इसका जो विस्तार है वो मैं क्या है फर्स्ट रो के अलॉन्ग कर रहा हूँ, तो पहले एलिमेंट हो गया टू। अब जिस रो जिस कॉलम को हटाएंगे आपके पास हो गया तो हो जाएगा वन माइनस वन, पर माइनस वन क्या हो जाएगा प्लस वन, ये इस प्रकार से। फिर आता माइनस माइनस वन के कारण क्या हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा। फिर ऐसे ही फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हटेगा तो हो जाएगा वन माइनस वन, ये इस प्रकार से, ठीक। ऐसी लास्ट हो जाएगा प्लस थ्री, फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम हटेगा तो हो जाएगा माइनस वन माइनस वन। तो ये आपके पास देखिए कितना हो रहा है, टू ये था और ये आपके पास टू, आपके पास ये भी है, वन प्लस वन हो गया टू, ये हो गया फोर। इसी प्रकार इसमें देखेंगे तो वन माइनस वन हो गया जीरो, जीरो प्लस वन हो गया जीरो। ये आपके पास इस प्रकार से ये हो गया माइनस टू और थ्री था तो कितना हो जाएगा माइनस सिक्स। तो आपके पास मिल रहा है minus two does not equal to zero. तो मैंने determinant की वैल्यू निकाली तो मुझे क्या प्राप्त हो रहा है, मुझे प्राप्त हो रहा है माइनस टू। अब जो कि क्या है, जीरो के बराबर नहीं है। अब ध्यान देना है, अगर ये जीरो के बराबर नहीं है तो इसका अर्थ हो जाएगा, इसकी मीनिंग क्या है कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन, ये जो समीकरणों का जो निकाय है वो क्या है, is consistent, वो क्या है, कंसिस्टेंट है। और कंसिस्टेंट का मतलब क्या आ गया, यूनिक सॉल्यूशन मिलने वाला है। वो क्या मिलने वाला है, यूनिक सॉल्यूशन। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसका अर्थ क्या होता है। जैसे इससे पहले जो टॉपिक हमने पढ़ा ए इनवर्स, उसमें अगर determinant ए की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है तो हमने कहा था वो आपके पास नॉन सिंगुलर या आपके पास इन्वर्टिबल कहलाता है, ठीक है। और अगर जीरो के बराबर तो कहलाता है आपका सिंगुलर, यानी उसमें इनवर्स का एग्जिस्टेंस। पर इस केस में जब सॉल्यूशन का सिस्टम का दिया आपके पास सिस्टम ऑफ सॉल्यूशन आप इक्वेशन दिया है, लीनियर इक्वेशन, तो इस टाइम पर आप जब ए मैट्रिक्स का determinant की वैल्यू निकालते हो, वो अगर जीरो नहीं है तो हम कह लेंगे, कहेंगे आपके पास कि सिस्टम किस प्रकार का है, कंसिस्टेंट है, यानी संगत है। कई बार एक नंबर क्वेश्चन में यह आ सकता है कि क्या ये संगत है या नहीं, तो आपको कैसे चेक करना है, यही determinant ए की वैल्यू निकाल के कि वो कंसिस्टेंट है या नहीं, ठीक। उसके बाद उसका अर्थ क्या है, अगर वो नॉट इक्वल टू जीरो, इसका मतलब है यूनिक सॉल्यूशन भी मिलने वाला है। इस जो आपके पास सिस्टम दिया है इसका क्या मिलेगा, यूनिक सॉल्यूशन। अब यूनिक सॉल्यूशन मिलना है तो कैसे निकालेंगे वो भी आपके पास देखिए। तो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन के लिए मैट्रिक्स ए ये है, उसका determinant आपने निकाला वो था माइनस टू, और अगर सॉल्यूशन निकालना तो सॉल्यूशन का फॉर्मूला ये आपके पास है, हमें एक्स मैट्रिक्स निकालना है तो सॉल्यूशन के लिए मुझे किसकी आवश्यकता पड़ेगी, ए इनवर्स की, या फिर आप कह सकते हो कि एडजॉइंट और determinant ए की वैल्यू, ठीक। तो एड determinant ए तो मेरे पास मिल चुका है, मुझे ये निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट। तो एडजॉइंट ए के लिए देखो, इस मैट्रिक्स ए का एडजॉइंट निकालना, देखो फॉर एडजॉइंट ए, इसको अगर कैलकुलेट करना तो हम निकालेंगे को फैक्टर्स, हम निकालेंगे को फैक्टर्स जिसे हम निरूपित करते हैं ए आई जे, ये equal to the minus one की power I plus J into M I J. ये आपको पहले भी बता दिया गया है, तो थोड़ा आपके पास एक दो मैं आपके पास डिटेल में बताऊंगा, बाकी हम डायरेक्ट करेंगे। देखो तो पहले आपके पास पहला एलिमेंट ये है, ये है ए वन वन जो कि टू आपके पास मिल रहा है पर इसके लिए को फैक्टर हो जाएगा A capital A one one. निकालने का तरीका मैंने आपको बताया था कि देखना है कि वन प्लस वन क्या होता है, ये इवन है या ऑड, तो वन प्लस वन हो रहा है टू, यानी इवन, इवन है तो माइनस वन की पावर जब भी इवन होगा तो क्या मिलेगा, नेगेटिव ही मिलने वाला है, क्या सॉरी पॉजिटिव मिलने वाला है। अगर माइनस वन की पावर टू रख दो जैसे यहाँ पर जो आ रहा है तो क्या मिल जाएगा, पॉजिटिव। फिर बात करते हैं एम आई जे की, तो एम आई जे कैसे निकालते हैं, जिस रो और जिस कॉलम में ये एलिमेंट होगा उसको हटा देना, मतलब क्या हो जाएगा इस केस में, देखो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हटे तो बच रहा है वन, One minus one and one. तो जब सिंप्लीफाई करना तो प्लस ये हो जा रहा है वन माइनस माइनस का प्लस वन, तो ये हो गया प्लस टू। तो मुझे पहले एलिमेंट का मुझे क्या मिल गया, को फैक्टर मिल गया। ऐसे ही अगले एलिमेंट हो जाएगा ए वन टू। अब मुझे मालूम है वन प्लस टू होता है थ्री, जो कि इवन आ रहा है, ओ सॉरी ऑड आ रहा है। तो ऑड के केस में जब भी माइनस वन की पावर ऑड हो तो क्या मिलेगा, हमेशा नेगेटिव प्राप्त होगा। और एम आई जे निकालने का तरीका क्या होता है आपको मालूम है, वन टू को हटाना मतलब फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को हटाना, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हटेगा, ये बच रहा है वन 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 वन, तो आपके पास मिल रहा है माइनस, जब सिंप्लीफाई करना तो ये मिल रहा है वन माइनस वन, यानी ये सिंपली क्या मिल जाएगा ज़ीरो। इसी प्रकार से ए वन थ्री हो जाएगा, देखो वन प्लस थ्री ये आपके पास फोर हो जाएगी, इवन आ रहा है, इवन के केस में माइनस वन की पावर में इवन आएगा, यानी सम संख्या आएगी तो क्या आएगा पॉजिटिव। अब वही फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम को हटाना, तो फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम हटाना तो हो जाएगा वन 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 और माइनस वन। तो सिंप्लीफाई करने पर और देखिए ये वन इंटू माइनस वन हो गया माइनस वन, बीच में माइनस वन इंटू वन हो गया वन, यानी आपके पास कितना मिल गया, आपको मिल रहा है माइनस टू। इसी प्रकार आप अदर एलिमेंट के कोफैक्टर्स निकालते हैं तो देखो क्या प्राप्त होगा। तो अदर एलिमेंट्स के लिए कोफैक्टर्स मिल गए ये इस प्रकार, ठीक। तो एडजॉइंट क्या होगा देखिए, एडजॉइंट ए इक्वल टू बताया था आपके पास सभी एलिमेंट्स की जगह पे उनके कोफैक्टर रख देना है। तो कोफैक्टर को मालूम है क्या होता है, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। और इस मैट्रिक्स से क्या निकालते हैं, ट्रांसपोज निकालते हैं। आपने सब कुछ कैलकुलेट किया हुआ है, तो जब आप वैल्यू रखोगे तो देखिए आपके पास सारे के सारी वैल्यूज आपने निकाले हैं, सारे कोफैक्टर निकाले हैं, तो आपको मिल जाएगा सिंपली। पहला आपके पास था टू ज़ीरो माइनस टू, फिर आपके पास है minus two minus one one minus four one and three. इसका क्या निकालना है, ट्रांसपोज निकाल देना। क्या निकाल देना, ट्रांसपोज। तो ट्रांसपोज निकालना हमको आता है, तो देखिए क्या प्राप्त होगा सीधे डायरेक्ट। तो ये एडजॉइंट मिल गया है, तो सॉल्यूशन क्या होगा देखिए आपके पास, then solution of linear equation. तो सॉल्यूशन क्या होगा आपको मालूम है, x equal to one upon determinant A जो कि हम निकाल चुके हैं, एडजॉइंट ए ये भी निकाला आपके पास इंटू बी। तो देखिए x equal to हो जाएगा, इसकी वैल्यू आपने निकाली थी, determinant ए की वैल्यू जो आपके पास थी वो थी आपके पास माइनस टू, आपने कैलकुलेट किया है। एडजॉइंट अभी निकाला आपके पास था two zero minus two minus two minus one one minus four one और थ्री इंटू बी, और बी आपके पास मालूम है कि आपके पास जो बी मैट्रिक्स है वो आपके पास कितना है नाइन सिक्स एंड टू, ये आपके पास शुरू में बता दें, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करना है तो देखो क्या होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, ये मल्टीप्लाई कर देते हैं आपके पास, ये दोनों मैट्रिक्स आपके पास हो जाएगा माइनस वन अपॉइंट टू। अब मल्टीप्लाई करना हमको मालूम है कैसे करते हैं, रो कॉलम से मल्टीप्लाई होता है आपके पास, ठीक है। तो first row first one two into nine आपके पास हो गया एटीन, बीच में plus minus two into six यानी माइनस ट्वेल्व, फिर इसी प्रकार से प्लस बीच में माइनस फोर इंटू टू यानी माइनस एट। तो फर्स्ट रो को जब मैंने फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई किया तो ये मिल रहा है आपको पास। इसी प्रकार सेकंड रो को सेकंड कॉलम से करेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो प्लस ये हो जाएगा माइनस सिक्स और हो जाएगा प्लस टू, ये इस प्रकार से, ठीक। और ऐसे आपके पास आगे करेंगे तो क्या होगा, माइनस टू इंटू नाइन हो गया माइनस एटीन प्लस साइन और ये हो गया सिक्स और ये भी हो गया प्लस सिक्स। तो ये कुछ इस प्रकार से मिल रहा है। तो मुझे मिल गया माइनस वन अपॉइंट टू। जब सिंप्लीफाई करें तो सिंपल सा मिल रहा है, देखो एक बार जब इसको देखो तो माइनस ट्वेल्व माइनस एट हो गया माइनस ट्वेंटी और ये प्लस एटीन कितना हो गया माइनस टू, ये मिल गया मुझे माइनस टू। इसी प्रकार जो अगला वाला आपके पास है उसको देखें तो माइनस सिक्स प्लस टू था तो ये हो जाएगा माइनस फोर और ये माइनस एट प्लस ट्वेल्व ही है तो हो जाएगा माइनस सिक्स। तो मुझे ये कैलकुलेट हुआ। जब मैं माइनस वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो आपके पास हो जाएगा, देखें इस इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस माइनस का प्लस वन हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा थ्री। तो एक्स मैट्रिक्स इक्वल टू ये मिला। तो सॉल्यूशन क्या होगा उसके लिए मुझे एक्स मैट्रिक्स को रख देना है। तो यानी आपके पास मिल रहा है एक्स मैट्रिक्स थी X Y Z equal to मिल रहा है वन टू एंड थ्री। तो आपको मालूम है दोनों मैट्रिक्स इक्वल हैं, तो आपके पास सॉल्यूशन क्या होगा देखिए एक बार। So solution of system of system of linear equation is, तो सॉल्यूशन क्या मिलेगा सीधे भाई ये मैट्रिक्स इसके बराबर है। आपको मालूम है मैट्रिक्स इक्वल क्या होता है, जब उसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होते हैं, यानी सॉल्यूशन हो गया x equal to one, y equal to two और जेड इक्वल टू थ्री। तो ये जो आपके पास है ये क्या है, वो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन। सिंपल सबके पास मेथड है, बस आपको देखना है कि क्या किसकी आवश्यकता है। मेन फार्मूला ये है, इस फॉर्मूले के आधार पर हम क्या निकालने वाले हैं। इसमें देखिए determinant ए की वैल्यू चाहिए, एडजॉइंट चाहिए ऑफ ए और साथ में बी से मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीज़, एडजॉइंट निकालना, आपको एडजॉइंट निकालना आना चाहिए। और अगर मैं देखूँ इतना वाला भाग ही क्या कहलाता है आपके पास, ए इनवर्स कहलाता था आपके पास, ठीक है। यानी मैं कह सकता हूँ कि ए इनवर्स क्या है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास, ठीक। इस पर एक एग्जाम्पल और देखिए। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखिए आपके पास ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन दिया है जो कि क्या है, थ्री वेरिएबल पर आधारित है। अब ध्यान देना कि तीन वेरिएबल पर आधारित है तो तीन ही इक्वेशन आपके पास दिया हुआ, ठीक है। कई बार क्या होता है कि वो स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं दिया होता तो हम स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है, A x plus B y plus C z equal to zero. ये तो था, ये भी था, इस वाले को मैं लिख सकता हूँ, देखिए x plus zero y plus z equal to two, इस रूप में व्यक्त कर सकते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो आपके पास, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको A x equal to B के रूप में व्यक्त करें। देखो system of equations, can be expressed as multiplication equation, matrix equation. तो हम इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को व्यक्त करेंगे मैट्रिक्स इक्वेशन के रूप में, कैसे? A x equal to B के रूप में, इस रूप में व्यक्त करेंगे। अब मैं आपके पास पूछूं कि ए क्या है, वेयर आपको मालूम है ए क्या होता है? ए आपके पास होता है इस इक्वेशन में जो variables हैं उनके कोफिशिएंट जो हैं उनका मैट्रिक्स। जैसे पहले, पहले क्वेश्चन में है थ्री, उसका जो कोफिशिएंट है एक्स का कोफिशिएंट हो गया थ्री, वाई का हो गया माइनस फोर और जेड का हो गया टू। इसी प्रकार दूसरे क्वेश्चन के हिसाब से आएगा टू थ्री फाइव और तीसरे के हिसाब से आएगा वन ज़ीरो एंड वन। यहाँ पर इस वाले टर्म में वाई नहीं दिया तो पर स्टैंडर्ड इक्वेशन ये होना चाहिए था ना, तो इसलिए यहाँ पर वाई की कोफिशिएंट कितना हो गया जीरो, ये हो गया ए। इसी प्रकार एक्स हो जाता है मैट्रिसेस का, आप जो ये जो मैट्रिक्स होगा एक्स वो होगा वेरिएबल का मैट्रिक्स, यानी एक्स वाई और जेड, और ये किस रूप में होता है हमेशा कॉलम के रूप में। और ऐसे ही सेम जैसे आपके पास एक्स होगा वैसी मैट्रिक्स होता है बी, जो कि क्या होता है कॉन्स्टेंट्स का, इस जो इस पक्ष में जो कॉन्स्टेंट है यानी माइनस वन सेवन और टू, तो ये मिल गया आपके पास ए एक्स और बी। ठीक, तो ये मैंने सबसे पहले आपका A x equal to B के मैट्रिक्स इक्वेशन के रूप में इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को मैंने व्यक्त किया। इसको व्यक्त करने के पश्चात हम चेक करेंगे कि इसका सॉल्यूशन निकालना संभव है भी या नहीं, यानी ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है ये संगत यानी कंसिस्टेंट है अथवा नहीं। तो इसलिए क्या करते हैं, देखें नाउ हम निकालने से पहले determinant ए की वैल्यू, इसके हिसाब से determinant कितना रहा होगा, three two one minus four three zero two five और वन, ये determinant, इसकी वैल्यू निकाली जाएगी। निकालते कैसे हैं आपको मालूम है, देखिए क्या होगा, तो सीधे बता रहा हूँ ऊपर देखो, फर्स्ट एलिमेंट थ्री, ये मल्टीप्लाई इधर होगा three minus zero, minus minus का प्लस फोर, ऐसे ही ये दोनों जिस पे माइनस फोर आया उसको हटा देना है, तो हटेगा तो बस हो जाएगा टू माइनस फाइव और लास्ट प्लस टू ये हो जाएगा ज़ीरो माइनस थ्री। तो आपके पास क्या प्राप्त हो रहा है देखो, ये थ्री इंटू थ्री तो हो गया आपके पास कितना नाइन। इसको देखें तो थ्री माइनस फाइव हो रहा है माइनस थ्री, तो जो माइनस थ्री है वो आपके पास मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, फोर से आपके पास, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व और ये हो रहा है माइनस यानी माइनस सिक्स, ये इस प्रकार मिल रहा था। तो आपके पास हो रहा था नाइन माइनस एटीन यानी minus nine does not equal to zero. तो आपने determinant की वैल्यू निकाली जो कि आपके पास आ रही है कितनी, माइनस नाइन, तो ये जीरो के बराबर नहीं है, इसका अर्थ हो गया system of equation is consistent, यानी ये क्या है, ये संगत है। और इसके साथ मैं भी सकता हूँ एंड हैज़ यूनिक सॉल्यूशन। इस केस में भी क्या मिलने वाला है, यूनिक सॉल्यूशन मिलने वाला। अगर आप एक्सरसाइज को देखें, जो आपके पास एक्सरसाइज इस पर आधारित है 4.6, उसके शुरू के कुछ क्वेश्चन इसी पे आधारित है कि वो कंसिस्टेंट है या नहीं। तो आपको बस यही देखना है कि determinant ए की वैल्यू क्या मिलती है। determinant ए अगर जीरो नहीं है तो हम कहेंगे संगत है, और अगर वो जीरो है तो उसके बाद वो संगत हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, दो केसेस आ रहे हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से मिल रहा है कि यूनिक सॉल्यूशन मिल रहा है। अब ये तो मुझे पता चल गया कि यूनिक सॉल्यूशन मिलना है, तो अब क्या करेंगे, हम उस यूनिक सॉल्यूशन को निकालेंगे भी। उसके लिए मुझे किसकी आवश्यकता पड़ेगी, आपको याद रखना है फॉर्मूला जो है, अगर आपको निकालना है तो उसका फॉर्मूला था x equal to A inverse into B, और आप ये भी कह सकते हो x equal to A inverse कैसे निकालते हैं आपको मालूम है, one upon determinant A into adjoint A into B. तो ये फॉर्मूला हम यूज़ करने वाले हैं। तो मुझे क्योंकि मुझे सॉल्यूशन निकालना है, मतलब एक्स वाई जेड का मान निकालना और एक्स वाई जेड का मान निकालना मतलब एक्स मैट्रिक्स निकालना है, एक्स मैट्रिक्स निकालना है, तो इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। तो उसके लिए मुझे determinant ए की वैल्यू चाहिए थी, मैंने निकाल ली वो पहले। मुझे अब क्या चाहिए, एडजॉइंट चाहिए। इस MATRIX ए का एडजॉइंट निकालना पड़ेगा। देखिए क्या मिलता है। तो मैट्रिक्स के लिए एडजॉइंट हमें निकालना है। तो एडजॉइंट कैसे निकालते हैं आपके पास, मैं आपके पास पिछले कुछ वीडियो में कई बार हम एडजॉइंट निकाल चुके हैं। तो उसके लिए देखिए पास हमको क्या करना पड़ेगा, प्रत्येक एलिमेंट्स के कोफैक्टर निकालना है। देखो ए आई जे द्वारा डिनोट करते हैं कोफैक्टर्स को, ठीक है। और ये इक्वल टू क्या होता है, माइनस वन की power I plus J M I J. इसको ज़्यादा डिटेल में अगर आपको पढ़ना होगा तो मैं उस वीडियो का लिंक भी इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा जिसमें मैंने कोफैक्टर के बारे में बताया आपके पास, ठीक है। तो ये आपके पास है कोफैक्टर निकालना है, तो कुछ मैं आपके पास डिटेल में बता रहा हूँ, कुछ मैं आपको डायरेक्ट बता दूँ ठीक है। देखिए जैसे सबसे पहले एलिमेंट था ए वन वन, उसके लिए कोफैक्टर हो जाएगा कैपिटल ए वन वन। अब मुझे मालूम है वन प्लस वन आपके पास होता है टू, जो कि क्या आ रहा है इवन नंबर, यानी इवन मतलब सम संख्या। तो जब भी माइनस की पावर में आपके पास क्या आ जाएगा, सम संख्या आएगा, तो क्या आएगा, हमेशा पॉजिटिव प्राप्त होता है, ठीक है। तो माइनस वन की पावर आई प्लस जे का मान हो गया। फिर एम आई जे निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को हटा देना। देखो फर्स्ट रो, क्योंकि उस जहाँ पर एलिमेंट था आपके पास उसको हटाना, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हटेगा तो कितना बच रहा है, three five zero and one. तो सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा प्लस थ्री माइनस जीरो, यानी कितना मिल रहा है, पहले एलिमेंट के लिए मुझे को फैक्टर मिल गया आपके पास प्लस थ्री, ठीक। ऐसे ही अगले एलिमेंट के लिए हो जाएगा A two sorry one two के लिए, उसी रो का वन टू। अब मुझे मालूम है वन प्लस टू आपके पास हो गया थ्री, जो कि आपके पास ऑड आ रहा है। जब भी माइनस की पावर में ऑड आएगा तो क्या मिलेगा, नेगेटिव ही मिलेगा। और वही करना है, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को हटाना है। फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम हटा जाएगा टू फाइव वन और वन, तो आपके पास मिल रहा है माइनस, इधर हो जाएगा टू माइनस फाइव, ये तो और आपके पास माइनस थ्री पर नेगेटिव करना हो जाएगा प्लस थ्री। इसी प्रकार से ए वन थ्री निकालेंगे, वन थ्री ये वाला एलिमेंट है। अब किस आपके पास वन प्लस थ्री करेंगे तो आपके पास आ रहा है फोर, जो कि क्या है इवन, इवन आएगा माइनस वन की पावर में तो क्या आ जाएगा पॉजिटिव, और वही फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम हटाए, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम हटाएंगे तो हो जाएगा two three one and zero, तो ये हो रहा है प्लस ज़ीरो माइनस थ्री यानी माइनस थ्री। तो मैंने जैसे पहले रो के जो आपके पास तीन एलिमेंट हैं उनके कोफैक्टर निकाले, वैसे आप अदर जो दो रो हैं उनके कोफैक्टर निकालेंगे तो देखो क्या प्राप्त होगा। तो कोफैक्टर मिलेंगे आपके पास, देखिए सिंपल मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, ए टू वन मिल जाएगा आपके पास प्लस फोर, फिर ए टू टू मिलेगा आपके पास प्लस वन, और ए टू थ्री मिलेगा minus four, A three one मिल रहा है minus twenty six, A three two मिल रहा है आपके पास माइनस इलेवन, और लास्ट ए थ्री थ्री मिल रहा है सेवनटीन। तो ये आपने को फैक्टर्स निकाल लेंगे आपके पास, ठीक है। को फैक्टर के बाद एडजॉइंट जो है वो कैसे निकालते हैं, देखो then आपको मालूम है अगर एडजॉइंट निकालना है किसी मैट्रिक्स का तो हम क्या करेंगे, एलिमेंट्स के स्थान पर उनके को फैक्टर रख देंगे। जैसे यहाँ पर देखो फर्स्ट रो के एलिमेंट जो है उनके को फैक्टर हैं three three minus three, second के फोर वन माइनस फोर, फिर थर्ड के minus twenty six minus eleven और प्लस सेवनटीन। और इस जो आपके पास मैट्रिक्स मिल क्या लेता है ट्रांसपोज ले लिया जाता है, क्या लेते हैं ट्रांसपोज। तो इस केस में आपके पास एडजॉइंट ए मिल रहा है, देखिए आपके पास ट्रांसपोज कैसे लेते हैं आपको मालूम है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम बन जाएगा तो आपके पास हो जाएगा थ्री थ्री और minus three, four one minus four minus twenty six minus eleven और सेवनटीन। तो ये मैंने आपके पास एडजॉइंट भी निकाल लिया, क्या निकाल लिया, एडजॉइंट निकाल लिया। जब एडजॉइंट निकाल लिया और साथ हमने determinant की वैल्यू निकाली हुई है तो हम इजीली कर सकते हैं एक्स मैट्रिक्स जो कि सॉल्यूशन मैट्रिक्स है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए किस प्रकार से। तो जो एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन के लिए जो मैट्रिक्स ए था उसके लिए मुझे determinant ए की वैल्यू मिली माइनस नाइन और एडजॉइंट प्राप्त हो रहा है ये। तो सॉल्यूशन क्या होगा देखो, then solution matrix भी कह सकते हैं, सॉल्यूशन मैट्रिक्स जिसको हमने एक्स से डिनोट किया है, एक्स ए, तो solution matrix X equal to हो जाएगा, आपको फॉर्मूला मालूम है, one upon determinant A adjoint A into B. तो हम इसकी वैल्यू रख देंगे तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू, देखिए X matrix equal to one upon आपने जो वैल्यू निकाली थी माइनस नाइन, अब एडजॉइंट है three three minus three four one minus four minus twenty six minus eleven and seventeen. और जो बी मैट्रिक्स था देखिए आपके पास, आपके पास शुरू में दिया था बी मैट्रिक्स, वो था आपके पास minus one seven and two. तो इसको सिंप्लीफाई करना है, तो सिंप्लीफाई कैसे करते हैं देखो एडजॉइंट को मल्टीप्लाई कर देंगे बी से तो हो जाएगा माइनस वन अपॉन नाइन। अब मल्टीप्लाई कैसे करते हैं आपको मालूम, देखिए फर्स्ट रो फर्स्ट जो फर्स्ट रो है जब फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट से, सेकंड सेकंड से और थर्ड थर्ड से, तो ये हो जाएगा minus three, three into minus one, ठीक है, और ये प्लस ट्वेंटी एट, सात चौको अट्ठाईस आपके पास, ठीक है। और इसी प्रकार से जब इसको मल्टीप्लाई करना तो ये आपके पास हो रहा है, देखिए ये नेगेटिव हो जाएगा और आपके पास हो रहा है फिफ्टी टू, ये ये मैंने फर्स्ट रो को कॉलम से मल्टीप्लाई कर दिया बी से, ठीक है। ऐसे ही अगले वाले को भी करेंगे तो हो जाएगा थ्री इंटू वन हो जाएगा minus three plus plus seven और माइनस ट्वेंटी टू। इसी प्रकार से थर्ड वाले में करेंगे तो प्लस थ्री और ये हो गया आपके पास माइनस, क्योंकि ये माइनस में है तो ये गुणा होगा सात से तो ट्वेंटी एट और ये आपके पास गुणा करेंगे तो बीच में आ जाएगा प्लस थर्टी फोर। ये कुछ इस प्रकार से प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो जब सिंप्लीफाई करें तो आपके पास मिल रहा है देखो माइनस वन अपॉन नाइन। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आपके पास तो क्या मिल रहा है देखो ये जाएगा आपके पास माइनस ट्वेंटी सेवन। इसी प्रकार अगला मिलेगा आपके पास माइनस एटीन और जो लास्ट वाला है वो आपके पास मिल रहा है प्लस नाइन, ये मिल गया प्लस नाइन। तो मैंने आपके पास ये वैल्यूज़ निकाल लिया आपके पास, ठीक। तो एक्स मैट्रिक्स जो कि अभी तक थी आपके पास एक्स वाई जेड, वो इक्वल टू क्या होगा, जब माइनस वन अपॉन नाइन से जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो तीनों एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा, तो जब पहले वाले से मल्टीप्लाई करूँगा तो हो जाएगा minus twenty seven into minus one upon nine, तो ये हो जाएगा आपके पास प्लस थ्री, ये आपके पास हो रहा है प्लस थ्री। ऐसे जब इसे गुणा होगा तो ये टू और ये हो जाएगा माइनस वन। तो आपके पास क्या प्राप्त हो रहा है कि एक्स मैट्रिक्स जो कि एक्स वाई जेड से इक्वल टू ये, तो सॉल्यूशन मिल रहा है। So solution of linear equations, आप लिख सकते हो solution of system of system of linear equation is, आप देखिए दो मैट्रिक्स इक्वल हैं तो मैट्रिक्स इक्वल कब होते हैं आपको मालूम है, जब उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होते हैं इक्वल, यानी आपके पास हो जाएगा x equal to three, y equal to two और z equal to minus one. तो ये इस प्रकार से आपके पास क्या मिल गया, इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन जो कि थ्री वेरिएबल पर डिपेंड करती थी उसके सॉल्यूशन आपको प्राप्त हो गए। तो आपके पास बस इतना ही आएगा कि फर्स्ट जो आपके पास जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन होगा या तो वो टू वेरिएबल पर आधारित होगा या क्या होगा थ्री वेरिएबल पर आधारित होगा। पर करने का प्रोसेस क्या है, एक जैसा ही आपके पास है कि आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको उसको जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है उसको किस रूप में व्यक्त करना है, A X equal to B के रूप में व्यक्त करना है। पहला स्टेप यही है, जिसमें ए एक्स और बी क्या होता है मैं आपको बता चुका हूँ। ए जो है वो वेरिएबल का मैट्रिक्स है, बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स आपके पास है ए। तो ए आपके पास जो आने वाले जो इक्वेशन जो आपको दी हुई है उसमें जो कोफिशिएंट है मतलब गुणांक हैं जो एक्स वाई जेड के, उनका मैट्रिक्स आपके पास ए होता है। एक्स होता है आपके पास आपके पास वेरिएबल का मैट्रिक्स और ये आपके पास बी क्या कहलाता है कांस्टेंट मैट्रिक्स। तो पहले स्टेप में ये आपके पास इसको इस रूप में व्यक्त करना है। दूसरे स्टेप में सबसे निकालते हैं determinant ए। क्या निकालते हैं? determinant ए क्या आता है। determinant ए इसलिए आपके पास है क्योंकि हम पहले इसकी मदद से determinant ए की वैल्यू से हमको पता चलता है कि उस सिस्टम का सॉल्यूशन कैसे मिलने वाला है। ये या फिर हम कह सकते हैं कि सिस्टम का नेचर कैसा है, कि वो आपके पास क्या वो कंसिस्टेंट यानी संगत है या इनकंसिस्टेंट यानी असंगत है। उसके लिए हमको निकालना determinant ए की वैल्यू। अगर determinant ए की value not equal to zero प्राप्त हो रही है, क्या not equal to zero, तो हम कहते हैं वो कंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट का अर्थ होगा कि आपके पास हिंदी में कहते हैं उसको संगत होना, और उस केस में क्या मिलेगा, अगर ये नॉट इक्वल टू जीरो इसका इस केस का अर्थ है कि आपको कैसा सॉल्यूशन मिलेगा, यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। अब ये तो हो गया यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। अब यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा तो हम उसे ज्ञात भी करेंगे, उसके लिए हमें निकालना पड़ता है एडजॉइंट ए। क्या निकालना पड़ता है? इस मैट्रिक्स ए के लिए उसका एडजॉइंट निकालना पड़ता है। ये तीसरा स्टेप हुआ। और जैसे आप एडजॉइंट निकालते हो तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले का यूज़ करना है बाद में, सॉल्यूशन वाला। ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसके आधार पर क्या करते हैं, वन अपॉइंट, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो ए इनवर्स इंटू बी भी, क्योंकि ये एडजॉइंट और वन अपॉइंट determinant ए जो मल्टीप्लाई करेंगे ना तो क्या मिलता है, ए इनवर्स प्राप्त होता है। ठीक, तो सिंपल सा इसके आपके पास स्टेप है। आपको सबसे पहले क्या करना है, इक्वेशन जो सिस्टम दिया हुआ है उसको मैट्रिक्स इक्वेशन के रूप में लिखना है, A X equal to B. उसके बाद आपको ए के लिए उसके determinant की वैल्यू निकालनी है, सेकंड स्टेप यही है। थर्ड में क्या करना, पहले इसमें देखते हैं determinant की वैल्यू जीरो नहीं आती है तो इसका अर्थ होगा कि वो सिस्टम क्या है, कंसिस्टेंट है, संगत है, उसका यूनिक सॉल्यूशन मिलने वाला है। और तीसरे स्टेप में आपके पास एडजॉइंट निकालना है, इस मैट्रिक्स ए के लिए ही आपको उसका सहखंडज आव्यूह यानी एडजॉइंट निकालना है। और अगर ये तीन चीज़ आप कैलकुलेट कर चुके हो तो डायरेक्ट आपके पास उसके बाद सॉल्यूशन जो मैट्रिक्स होती है एक्स, उसको कैसे निकालते हैं, one upon determinant A into adjoint A into B के द्वारा उसे कैलकुलेट किया जाता है। बस ये इतना आपके पास कॉन्सेप्ट है। अगर आपको ये आ गया तो ये सारे का सारा जो हमने पिछले पढ़ा है उसी पे आधारित है, क्योंकि इससे पहले हमने इनवर्स पढ़ा, इस एक्सरसाइज से पहले क्या पढ़ा, इनवर्स पढ़ा, उससे पहले हमने पढ़ा था एडजॉइंट। देखिए इससे पहले हमने पढ़ा को फैक्टर्स, को फैक्टर्स पढ़े, माइनर्स एंड को फैक्टर्स। उसके बाद हमने इस पर आधारित पढ़ा था एडजॉइंट, ठीक है, एडजॉइंट पढ़ा, फिर एडजॉइंट पर आधारित पढ़ा था हमने ए इनवर्स, क्या पढ़ा था, ए इनवर्स। और इन तीनों पर ही आधारित देखो आपके पास, क्योंकि भाई ए इनवर्स निकालना आता मतलब एडजॉइंट आता है या को फैक्टर, यार हम कह सकते हैं इन तीनों पर आधारित क्या मिल रहा है हमको, सॉल्यूशन मिल रहा है, यानी एक्स मिल रहा है, जो कि क्या है ए इनवर्स इंटू बी इस केस में मिल रहा है आपके पास। ठीक है, तो आप मेथड समझ गए तो आप एक्सरसाइज जो है उसके क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं। आपको बस ध्यान देना है कि इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म में होनी चाहिए आपके पास। ठीक।